जिंदगी में कुछ पाना है तो अपने तरीके बदलो, रास्ते नहीं। इसी मोटिवेशन के साथ हम आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज ना मैं दूध का दूध और पानी का पानी कर दूंगी। आज हम जानेंगे fi money app की पूरी सच्चाई, जिसे आधी जनता अभी तक अनजान है। तो आज मैं लेकर आई हूँ fi money app का फुल रिव्यू, जिसमें मैं आपको इसके advantages के बारे में बताऊंगी, चार्जेस के बारे में बताऊंगी, साथ ही साथ इसके disadvantages के बारे में बताऊंगी, क्योंकि बिना किसी ऐप के नुकसान जाने उसका रिव्यू वीडियो कंप्लीट हो ही नहीं सकता। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ कि ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, ना ही मेरा एम किसी को टारगेट करने का है। मैं सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए रिव्यू वीडियोस बनाती हूँ, आपके सामने लेकर आती हूँ, ताकि मेरी ऑडियंस बिना किसी कंफ्यूजन के फाइनेंशियल डिसीजन ले सके। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमारे दिमाग में यही क्वेश्चन आता है कि आखिर fi money app है क्या। तो fi money app एक नियो बैंक है। इसमें क्लाइंट्स क्या करते हैं, जिनका account Federal Bank, HDFC, ICICI या इंडसलैंड या फिर एक्सिस बैंक में होता है, वो fi money app का यूज करते हैं और वो इस ऐप का यूज करके अपने अकाउंट को मैनेज कर सकते हैं। Fi money बेसिकली एक सेविंग बैंक है, जहां पर हमें जीरो account opening मिलती है और बाकी डिजिटल बैंक्स की तरह इसमें भी दो टाइप की केवाईसी होती है, एक रिस्ट्रिक्टेड केवाईसी जिसे हम सीमित केवाईसी भी बोलते हैं और दूसरी होती है पूर्ण केवाईसी यानी कि फुल केवाईसी। तो रिस्ट्रिक्ट केवाईसी में क्या होता है, हमें उतनी फैसिलिटी नहीं मिलती, इसको सिर्फ हम सेविंग अकाउंट्स की तरह बोल सकते हैं या फिर डिजिटल वॉलेट माना जाता है इसको, क्योंकि इसमें प्रीपेड वॉलेट वाले डिजिटल वॉलेट्स की ज़्यादा फैसिलिटीज है। और एक साल के अंदर आपको फुल केवाईसी को अपडेट करना कंपलसरी है। फुल केवाईसी में क्या होता है फ्रेंड्स, आपको बैंक वाली सारी फैसिलिटीज मिल जाती हैं। अब हम बात करेंगे चार्जेस के बारे में। तो account opening Fi app के अंदर एकदम फ्री है, कोई भी चार्ज नहीं है। account opening के टाइम हमें कोई भी चार्ज पे करने की जरूरत नहीं है। बात करें अगर एएमसी की, जो कि अकाउंट मेंटेनेंस चार्ज होता है, वो भी एकदम फ्री है। इंटरेस्ट रेट की बात करें तो सेविंग बैंक पर थ्री परसेंट तक इंटरेस्ट मिलता है। फिक्स डिपॉजिट पर seven point two five percent per annum और स्मार्ट डिपॉजिट पर सिक्स पॉइंट एट परसेंट। अगर हम वीज़ा प्लेटिनम डेबिट कार्ड के चार्जेस की बात करें तो जो सैलरी वाले लोग हैं, जिनको इनफाइनाइट यूजर्स भी बोलते हैं, उनको ये कार्ड फ्री मिलता है। अगर हम कार्ड रिप्लेसमेंट करना चाहते हैं तो उसके लिए उसकी फीस भी हमारे अकाउंट टाइप और हमारे प्लान पर वेरी करती है। इंटरनेशनल कार्ड के लिए चार्जेस जो हमें विड्रॉल के टाइम लगते हैं, उसका चार्ज है हंड्रेड रुपी, मतलब जब भी हम कोई विड्रॉ करेंगे तो हमें सौ रुपये उनको फी देनी पड़ेगी। अब हम बात करेंगे इसके advantages के बारे में। So friends, after a lot of searches हमें यही पता चला है कि मेजोरिटी यूजर्स बहुत खुश हैं fi money app के साथ, क्योंकि यहाँ पर सेविंग account opening एकदम फ्री है और बहुत ही ईजी है। लोग आराम से यहाँ पर अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। दूसरा एडवांटेज है कि क्लाइंट्स ऐप को बहुत पसंद कर रहे हैं उसकी स्मूथनेस के कारण, यूजर इंटरफेस के कारण, साथ ही साथ उसकी इजी यूजिंग के कारण। Fi money app में बहुत सारी फैसिलिटीज यूजर्स को ऐसे ही मिल जाती है, वो अपने पैसे को इजीली डिपॉजिट कर सकते हैं और साथ ही साथ फिक्स डिपॉजिट पर उनको काफी अच्छा इंटरेस्ट भी मिल जाता है, ढेर सारे इन्वेस्टमेंट प्लान्स मिल जाते हैं, साथ ही साथ कैशबैक जैसे रिवॉर्ड्स भी यूजर्स को यहाँ पर टाइम टाइम पर देखने को मिलते रहते हैं, जिससे यूजर इसकी काफी तारीफ करते हैं। और अगर आपका डेबिट कार्ड बाई चांस खो जाता है तो आपको दूसरा डेबिट कार्ड बिना किसी फी के प्रोवाइड किया जाता है, लेकिन आपका अगर दोबारा खो जाता है, मतलब एक बार तो आपको मिल जाएगा, लेकिन अगर दूसरी बार भी आप अपना डेबिट कार्ड खो देते हैं तो इसके लिए फिर आपको चार्जेस पे करना पड़ेगा। इसके अलावा एडवांटेजेस है fi money app का सबसे बड़ा एडवांटेज यही है कि हम यहाँ पर फ्री में पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं फेडरल बैंक के थ्रू, तो हमें इसका कोई भी चार्ज नहीं देना पड़ता है। अभी मैंने आपको fi money app के सारे एडवांटेजेस बता दिए हैं, अब मैं आपको इसके डिसएडवांटेजेस के बारे में बताऊंगी। सो फ्रेंड्स, पहला डिसएडवांटेज यही है कि इनकी कस्टमर सर्विसेज बहुत पुअर हैं। कस्टमर्स को बहुत लंबे टाइम तक वेट करना पड़ता है उनकी क्वेरीज के आंसर्स के लिए, कई बार तो उनको रिस्पॉन्स ही नहीं मिल पाता है। बहुत सारे यूजर्स ने इस चीज़ को लेकर कंप्लेन करी है। दूसरा डिसएडवांटेज ये है, कई यूजर्स ने अकाउंट फ्रीज होने को लेकर कंप्लेन की है। कई बार वेरिफिकेशन प्रोसेस में भी बहुत टाइम लगता है और इसकी सपोर्ट टीम से हमें कोई भी सपोर्ट नहीं मिलता है। तीसरा डिसएडवांटेज है, fi money app का सिर्फ ऐप ही अवेलेबल है, मतलब ये कोई बैंक अवेलेबल नहीं है, हम सिर्फ इसको ऑनलाइन ही यूज कर सकते हैं, हम यहाँ पर अपना अकाउंट बना सकते हैं और फेडरल बैंक पर तो ये इतना अच्छा भी नहीं है। चौथा डिसएडवांटेज है, fi money app वाले क्या करते हैं, जब हमको किसी भी पेपर वर्क की जरूरत पड़ती है, जैसे कि बैलेंस शीट या फिर इंटरेस्ट सर्टिफिकेट्स या किसी भी टाइप का कोई भी स्टेटमेंट पर जब हमें साइन करना होता है या कुछ भी करना होता है, तो ये बार बार चार्जेस अप्लाई करते हैं। साथ ही टेक्निकल एरर्स भी हैं इस ऐप के अंदर, जैसे कि स्लो लोडिंग, ग्लिचेस, ट्रांजैक्शन के टाइम पर भी काफ़ी एरर्स देखने को मिलते हैं। तो मैंने आपको fi money app का कंप्लीट रिव्यू दे दिया है। कुछ एडवांटेजेस हैं तो कुछ डिसएडवांटेजेस हैं, बट मैं आपको इसे यूज करने की सलाह देती हूँ। मैंने आपको जो भी रिव्यू बताया उसके हिसाब से आप खुद एनालिसिस करके अपना डिसीजन ले सकते हैं। साथ ही साथ AngelOne और Upstox में अपना डीमैट अकाउंट अगर आप ओपन करना चाहते हैं तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप वहां से इसको ओपन कर सकते हैं। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आया है तो हमारे वीडियो को जरूर रेट कीजिए from one to ten, so that we can improve your content और content quality. Please show some support, like, share and subscribe our channel. We will meet in the next video. Until then, goodbye and take care.